Welcome to unique classes of RightWay. Elasticity of demand and law of demand की आपकी एक क्लास नंबर 6 है। पिछले क्लास तक मैंने आपको एप्लीकेशन ऑफ डिमांड के कुछ केसेस करवाए थे, आपके सामने आप उसको रिवाइज कर लीजिए और उसके बाद फिर आज के क्लासेस में हम आगे बढ़ेंगे। बहुत सारे केसेस थे, अगर मान लो कि दो डिमांड कर्व्स पैरेलल है आपस में, मैं रिवाइज करता हूँ तब तक आप रजिस्टर एंड पेन के साथ तैयार हो जाइए। दो डिमांड कर्व्स क्या हैं, पैरेलल हैं और प्राइस गिवन है, प्राइस गिवन है, प्राइस गिवन है, क्वांटिटी अलग अलग है, ये क्वांटिटी ये क्वांटिटी, तो ये दोनों पॉइंट पे इलास्टिसिटी क्या होगी, अलग अलग होगी, इलास्टिसिटी अलग अलग होगी। जहाँ क्वांटिटी ज़्यादा होगी वहाँ इलास्टिसिटी कम होगी। ये बातें आपसे हो चुकी है। केस बी था, उस केस में क्या था, अगर दो डिमांड कर्व इंटरसेक्ट करता है एक दूसरे को, ठीक है, इंटरसेक्टिंग डिमांड कर्व्स हैं, गिवन प्राइस है, प्राइस गिवन है और क्वांटिटी अलग अलग है, ठीक है ना, तो इसमें भी क्या हो सकते हैं, प्राइस भले ही दिया हुआ है लेकिन क्वांटिटी दोनों क्या है, अलग अलग है। और दूसरी बात क्या है कि स्लोप दोनों की अलग अलग है, स्लोप अलग अलग है। तो इस वजह से क्या होगा, देखो क्यों, क्योंकि P बाई Q तो दोनों में सेम रहने वाला है, लेकिन इलास्टिसिटी किस पे डिपेंड करता है, स्लोप पे भी डिपेंड करता है। स्लोप जिसकी ज़्यादा होगी उसकी इलास्टिसिटी कम होगी। अगर इससे ज़्यादा रिवाइज करना चाहते हैं तो पिछले क्लास को जाकर आप पढ़ लीजिए एक बार से। जितनी देर मुझे आपको टाइम देना चाहिए था पूरा तैयार होने के लिए, मैंने आपको टाइम दे दिया है। अब आइए आज की क्लास के नए टॉपिक स्टार्ट करते हैं, केस नंबर सी। लिखिए जी, two straight line demand curves, two straight line, two straight line demand curves, two straight line demand curves having different slope, having different slopes, two straight line demand curves having different slopes starting from the same point, starting from the same points, starting from the same point on the y-axis, on the y-axis may have, may have same price elasticity, same price elasticity at a given price, at a given price may have same elasticity at a given price. आप पहले इसका डायग्राम देखिए क्या चीज़ कहना चाह रही है। दो डिमांड कर्व आप ड्रॉ कीजिए, एक ये डिमांड कर्व है और एक ये डिमांड कर्व है, दोनों स्टार्ट हो रहे एक ही पॉइंट्स। डिमांड कर्व गिवन प्राइस है, प्राइस गिवन है, प्राइस गिवन है, गिवन प्राइस पे यहाँ क्वांटिटी क्या है, Q1 है, यहाँ क्वांटिटी क्या है, Q2 है। ये कह रहा है कि इस पॉइंट पे इलास्टिसिटी क्या हो सकती है, इसकी सेम हो सकती है, सब कुछ के बावजूद यहाँ इलास्टिसिटी क्या हो सकती है, सेम। यहाँ और यहाँ इलास्टिसिटी क्या हो सकती है, इसकी सेम इलास्टिसिटी हो सकती है। कैसे हो सकती है? अब मैं आपको पहले नेमिंग कर दूं इसका, ये ए है, ये D1 है, ये ए है, ये D2 है, ये बी पॉइंट है और ये सी पॉइंट। ठीक है जी, ये तो 90 डिग्री पे होता ही, आप जानते ही हैं। अब आपको मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, देखिए इलास्टिसिटी एट पॉइंट बी क्या होगा, elasticity, elasticity at point B क्या होगा, इलास्टिसिटी एट पॉइंट बी आप जानते हैं ज्योमेट्रिक मेथड में क्या होता था, lower segment divide by upper segment. तो लोअर सेगमेंट क्या है, B D one, upper segment क्या है, A B. Elasticity at point C क्या है, एट पॉइंट सी क्या है, अगेन फिर वही lower segment divide upper segment, C D two upon A C. मान गए जी, यस सर। अब एक बात देखिए, एक बात और, in triangle, in triangle A D one D two, in triangle A D one D two, B C is parallel to D one D two, B C is parallel to D one D two, है ना, B C is parallel to D one D two. इसका मतलब क्या हो गया, सिमिलरिटी थ्योरम जानते ही हैं आप। इसका साफ मतलब हुआ कि आप ये कर सकते हो कि B D one upon A B equals to C D two upon A C, कर सकते हो ना। देखो ना ऊपर यही आया ना, ऊपर भी क्या आया, B D one upon A B equals to C D two upon A C, C D two upon A C. मान गए? आपने देख लिया किससे, सिमिलरिटी थ्योरम से। अल्टीमेटली क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, दोनों इलास्टिसिटी क्या हो गए, सेम हो गए। इसका साफ मतलब हुआ कि इलास्टिसिटी एट पॉइंट क्या B equals to elasticity at point C. समझ गए ना? यस सर। पूरे इलास्टिसिटी के कॉन्सेप्ट की जान निकाल देंगे हम। आप साथ दीजिए, आप साथ साथ करते जाइए, नोट करते जाइए, ढेर सारे न्यूमेरिकल्स भी करेंगे इस पर। आइए जी, केस नंबर डी लिखिए। केस नंबर डी क्या है सर? केस नंबर डी, और मैं एक्सप्लेन करता हूँ केस नंबर डी क्या कहता है। Two parallel straight lines, straight line demand curves, two parallel straight line demand curves have unequal price elasticities at a given quantity, have unequal price elasticity at a given quantity. Quantity दे रखी है, देखिए क्या मतलब हुआ इसका। साफ मतलब यह है, समझिए बहुत आसान है, बहुत मुश्किल बात नहीं है, जल्दी कर देता हूँ मैं आपको। दो डिमांड का पैरेलल टू ईच अदर है, एक डिमांड कब हो गया, दूसरा डिमांड कब हो गया, ये पैरेलल है ईच अदर, ठीक है सर। अब मान लीजिए गिवन क्वांटिटी है, क्वांटिटी गिवन है, क्वांटिटी गिवन है, इसके क्वांटिटी क्या गिवन है। अगर क्वांटिटी गिवन है तो इस पॉइंट पे क्या है P1, इस पॉइंट पे क्या है P2। Price अलग अलग लेकिन क्वांटिटी गिवन है। इससे पहले हमने केस करा था जहां प्राइस गिवन थी, क्वांटिटी अलग अलग थी। यहाँ मैंने क्या केस पढ़ा है, क्वांटिटी गिवन है, अब प्राइस अलग अलग है। अब इन दोनों पॉइंट पे, ये पॉइंट मान लीजिए ए और ये पॉइंट मान लीजिए बी, क्या इन दोनों पॉइंट पे इलास्टिसिटी सेम है? देखिए इलास्टिसिटी एट पॉइंट, कौन से पॉइंट पे, At point A A point elasticity क्या होगा? आप जानते हैं सिंपल तरीका, अगर अगर स्लोप की बात हो तो स्लोप वाला फॉर्मूला लगा दो। One upon slope into P upon Q क्योंकि पैरेलल लाइंस के पीछे का मकसद ही यही कि दोनों का स्लोप क्या है, सेम है। तो one upon slope into P upon Q. अब देखिए यहाँ पे बात है कि यहाँ पे प्राइस तो क्या है, अगर ए पॉइंट की बात करूँ तो पी वन है, क्वांटिटी सेम है। अगर मैं बात करूँ E P at E P at point at point B, B पे बात करूँ तो वहाँ क्या होगा, one upon slope multiply by P two upon price P, P two है यहाँ पे, अपॉन what Q, Q तो यहाँ सेम है, बिल्कुल सेम। अगर चाहे तो पूरा ले लो यार, ये ओ पॉइंट ले लो, यहाँ ओ पी वन ले लो, या ओ पी टी ले लो, क्या फ़र्क पड़ता है, एक ही बात। अब इन दोनों में कंपैरिजन करो, स्लोप दोनों जगह सेम है, क्वांटिटी दोनों जगह सेम है, तो अल्टीमेटली फ़र्क किससे पड़ना है, फ़र्क किससे पड़ना है, फ़र्क पड़ना ओ पी वन से। तो O P one is what less than O P two. जहाँ ओ पी वन कम होगा वहाँ इलास्टिसिटी भी क्या होगी, कम होगी। जहाँ प्राइस कम होगी वहाँ इलास्टिसिटी कम होगी। इसका मतलब elasticity at point what A is less than elasticity at point B. दोनों जगह टू डिफरेंट इलास्टिसिटी हो गए। यही बात यहाँ पे प्रूफ करना था, जहाँ प्राइस कम होगी वहाँ इलास्टिसिटी कम होगी। नेक्स्ट केस पे आ जाइए, case number E. Case number E. हालाँकि एक बार जान लीजिए कि यही चीज़ में मैंने आपको वो केस भी करवा दिया था जहाँ प्राइस सेम है और क्वांटिटी अलग अलग है, वो बातें आपसे हो चुकी है। देखिए नेक्स्ट केस क्या है, ये पॉइंट तो हो गया। नेक्स्ट लिखिए, two straight line from the origin, case E, sorry a straight line from the origin that intersects two parallel lines. लिखिए a straight line, a straight line from the origin, a straight line from the origin that intersects, intersects that intersects two parallel lines, two parallel lines, two parallel lines, demand curve, demand curves indicate equal elasticity, indicates equal elasticity at a points of points, at a points, elasticity at the points, sorry, at the points where intersect the demand curve, intersect the demand curve. इसका क्या मतलब, मतलब समझिए, पहले दो डिमांड कर्व लीजिए पैरेलल, एक डिमांड कर्व और पैरेलल एक साथ, सॉरी दो डिमांड का पैरेलल, और एक लाइन आप ओरिजिन से लीजिए, एक लाइन लीजिए आप ओरिजिन से, ओरिजिन से एक लाइन लीजिए। अब ये ओरिजिन से जो लाइन जा रही है ये पैरेलल डिमांड कर्व को यहाँ कट कर रही है पॉइंट ए पे, और यहाँ कट कर रही है पॉइंट बी पे। इतना आसान है ये। इन दोनों पॉइंट पे इलास्टिसिटी क्या होगा, इक्वल होगा। देखिए पहले नेमिंग कर दिए इसको, ये डिमांड कर्व क्या डी वन है, ये डिमांड कर्व क्या डी टू है, ये पॉइंट ए हो ही गया, ये ओ ले लीजिए और यहाँ के रख दीजिए, यहाँ प्राइस ले लीजिए कहीं पे, इस, ये इस कर्व पे क्या प्राइस। वैसे बताइए elasticity at point A, elasticity at point A क्या होगा, one upon slope into P upon Q. P यहाँ पे क्या होगा, कहोगे सर पी यहाँ पे मान लो पी वन है, क्यू यहाँ पे क्या क्यू वन है, तो यहाँ पे पी क्या है O P one O Q one. Elasticity at point B क्या होगा, one upon slope into O O O, हाँ यहाँ पे लो अलग से लाइन ले लेता हूँ मैं, क्या ले लूँगा यहाँ O P two O Q two, O P two upon O Q two. अब देख लो ध्यान से, स्लोप तो दोनों जगह सेम है, स्लोप तो सेम है, तो बात क्या बचती है? O P one and O Q one equals to O P two on upon O Q two, दोनों इक्वल होगा। क्यों सर, क्यों इक्वल होगा? देखना, this upon this, ध्यान देना, मैं लाइन ड्रॉ करता हूँ इसे, देखो, this upon this equals to this upon this, यहाँ से यहाँ तक। क्यों होगा ऐसा सर? क्योंकि आप इस ट्रायंगल में देखो, कौन से ट्रायंगल में, मेरे साथ सुनना, कौन से triangle, A O and Q one, दूसरा triangle B O and Q two, ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है। और जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे, तो ये दोनों तो इक्वल हो गए। इतनी सी बात बोलना ही काफ़ी है आपके लेवल के बच्चों के लिए, मतलब बड़े बच्चों के लिए। अगर दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो साइड्स प्रोपोर्शनल है, तो ये दोनों इक्वल हो गए, और ये दोनों इक्वल हो गए तो इलास्टिसिटी क्या हो गए, elasticity at point A equals to elasticity at point B. इतना ही नहीं, कोई भी और ले लो यार, और भी कोई ले लो, कोई भी ले लो, हर पॉइंट इलास्टिसिटी क्या होगा, सेम होगा। लेकिन लाइन क्या होना चाहिए, यहाँ से कट करना चाहिए, ओरिजिन से कट करना चाहिए, तभी ऐसा होगा। यस सर, ये पूरी बात हो गई। और आप चिंता मत कीजिए, इसके डीप एक्सप्लेनेशंस आपको स्टडी मटेरियल में मिलेंगे, सब कुछ स्टडी मटेरियल मिलेंगे। अब आइए टॉपिक लिखिए, नेक्स्ट थ्योरेटिकल टॉपिक स्टार्ट हो रहा है। न्यूमेरिकली थोड़ा सा था, ग्राफिकली था, मैंने एक्सप्लेन किया। अब क्या शुरू हो रहा है, थ्योरेटिकल। लिखिए determinants of price elasticity of demand, determinants of price elasticity of demand, कौन कौन से फैक्टर्स, बिल्कुल थ्योरी है, रनिंग मटेरियल है, स्टडी मटेरियल होगा, मैं यहाँ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। स्टडी मटेरियल खोल के रखिए अपने सामने में, मेरे लेक्चर के साथ साथ सुनते जाइए, बेहद ही आसान। कोई एक फैक्टर नहीं होता है जिस फैक्टर्स पे इलास्टिसिटी डिपेंड करता है, बहुत सारे फैक्टर्स कलेक्टिवली काम करते हैं तब जाकर नेट इलास्टिसिटी डिसाइड होता है। कौन कौन से फैक्टर सर, छोटे छोटे पॉइंट बना के लिखते जा रहा हूँ मैं। पहला पॉइंट क्या, nature of the commodity, nature of the commodity. अब क्या होता है, जो भी गुड्स आप परचेज करते हैं वो क्या हो सकते हैं, या तो वो नॉर्मल गुड्स होते हैं, या नेसेसिटी होती है, या कंफर्टेबल, नॉर्मल का ही पार्ट होता हो, या तो वो नेसेसिटी होते हैं, एन से नोट करता हूँ, कंफर्टेबल होते हैं, या लग्जरियस होते हैं।
जो नेसेसिटी गुड्स होते हैं वो इन इलास्टिक होते हैं, आई लिख देता हूँ, और जो कंफर्टेबल होते हैं वो इलास्टिक होते हैं, और जो लग्जरियस होता है वेरी इलास्टिक होते हैं। इतना ही काफ़ी है, आप बच्चे समझ रहे हैं। मैं कह रहा हूँ आपके, आप अपने किचन चले जाओ, वहाँ से आपने घर के अंदर देख लो, बहुत सारे सामान दिख जाएँगे आपको। सॉल्ट है आपकी, आप अगर सॉल्ट की प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए और काफ़ी ज़्यादा कम हो जाए, मतलब हालाँकि र्यूमर्स की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, अगर मार्केट में र्यूमर फैल गया तो फिर बात अलग है, लेकिन नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में अगर सॉल्ट की कीमत बढ़े घटे, हमारे डिमांड पे, हमारे क्वांटिटी पे कोई असर नहीं पड़ने वाला है, ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला है। This is called what, necessity goods. और इसकी इलास्टिसिटी क्या है, इनइलास्टिक है। इनइलास्टिक क्यों है? इनइलास्टिक इसलिए बोलते हैं कि प्राइस के चेंज का क्वांटिटी पे कितना असर पड़ता है, ये इलास्टिसिटी कहलाता है, प्राइस के चेंज का। अगर कम असर पड़ता है इसका मतलब इनइलास्टिक है, ज़्यादा असर पड़ता है इसका मतलब इलास्टिक है, ठीक ठीक पड़ता है इसका मतलब ठीक ठीक इलास्टिक है। कंफर्टेबल गुड्स, आपके घर में क्या कंफर्टेबल गुड्स हो सकते हैं? देखो बहुत सारे, जैसे वॉशिंग मशीन है, गीज़र है, या फिर आप और भी देख लो किचन इक्विपमेंट्स बहुत सारे हो सकते हैं। ये सब क्या कंफर्टेबल गुड्स है जिसके बगैर आपकी ज़िंदगी चल सकती है, लेकिन अगर हो तो लाइफ कंफर्टेबल हो जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, कंफर्टेबल गुड्स। इसकी इलास्टिसिटी क्या होती है, इलास्टिक होती है। अगर प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा ना तो लोग नहीं परचेज करता है, इतना नेसेसिटी नहीं है। अब गर्मी का मौसम चल रहा है, पानी बहुत गर्म आ रहा है, तो लोग क्या करेगा, फ्रिज परचेज कर लेगा, ठीक ठीक मौसम में नहीं भी परचेज करेगा, ज़िंदगी तो चल रही है। वैसे मैं बता दूं फ्रिज का पानी नहीं पीना चाहिए इंसान को, मानता कौन है, लेकिन पीना नहीं चाहिए। एनीवे, नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका लग्जरियस गुड्स। देखो घर के बाहर आपकी गाड़ी खड़ी है, बहुत ज़्यादा प्राइस हो गया, आप नहीं परचेज करेंगे, ठीक ठीक प्राइस है परचेज कर लेंगे। ये हाईली इलास्टिक है, हाईली इलास्टिक है। तो ये नेचर ऑफ गुड्स पे डिपेंड करता है। रनिंग मटेरियल आपके पास रहेगा उपलब्ध, आप उसको पढ़ते जाइएगा, बेड टाइम रीडिंग कर लीजिएगा एक बार, और अगर फिर भी दिक्कत हो तो मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए, मैं एक बार फिर लेक्चर बना के भेज दूंगा, चिंता नहीं है। नेक्स्ट है availability of close substitute. Availability of close substitute क्या मतलब हुआ इसका sir? Availability of close substitute, देखो ना, अगर मान लो कोई दो गुड्स है ए और बी, और दोनों आपस में सब्स्टिट्यूट है, एक और ले लो सी, बहुत आपस में सब्स्टिट्यूट है, तो कंज्यूमर के पास बहुत सारे ऑप्शंस है, ये भी खरीद सकता है, ये भी खरीद सकता है, ये भी खरीद सकता है। इस केस में इसकी डिमांड क्या हो जाएगी, हाईली इलास्टिक। अगर इसकी प्राइस बढ़ गई तो लोग यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, इसकी प्राइस बढ़ गई तो लोग यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, तो ये हाईली इलास्टिक होता है। अगर आपके पास क्लोज सब्स्टिट्यूट उपलब्ध है तो इसका मतलब इलास्टिक है। Third point, extent of the use of the commodity.
Extent of the use of the commodity, क्या मतलब है इसका सर? एक कमोडिटी को कितने तरीके से आप यूज कर सकते हैं, कितना है? सेवरल यूज है, बहुत यूज है। आप घर में मिल्क देख लो, मिल्क के कितने यूज हो सकते हैं, मैंने बताया था पिछली classes में। चाय पी सकते हैं, बच्चों को पिला सकते हैं, कॉफ़ी पी सकते हैं, दही बना सकते हैं, दूध भी पी सकते हैं, खीर बना सकते हैं, कितना यूज़ है, मल्टीपल यूज़ है। अगर दूध की प्राइस मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो फिर क्या करेंगे आप? एक निश्चित क्वांटिटी तो आपको परचेज करना ही पड़ेगा, क्योंकि बच्चों को पिलाना है, छोटे बच्चे पियेंगे ज़रूर, चाय कॉफ़ी आने वाले आने जाने वाले अपने घर वाले लोग पियेंगे ही पियेंगे। लेकिन अगर दूध की कीमत बहुत गिर गई है तो फिर क्या करेंगे? बाल्टी भर के दूध लाएंगे, चलो खीर भी बना लेते हैं, नहा भी लेते हैं। हालांकि दूध का मैंने एग्जाम्पल दिया तो है सही, एग्जाम्पल तो सही दिया, पर्सपेक्टिव सही है, लेकिन दूध नेसेसिटी गुड्स में आता है, इसलिए आप इसकी इलास्टिसिटी ठीक ठीक ही रहती है, समझ लीजिए, ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करता है। बहुत बड़े सेक्शंस में दूध इलास्टिक गुड्स में, हालांकि मैं जो भी बात कह रहा हूँ ना, ये बंदों की इनकम पे भी डिपेंड करता है। कई सारे सोसाइटी ऐसी होती है जिसकी इनकम बहुत कम होती है, तो वहाँ दूध भी क्या हो गया, एक तरह से लग्जरियस गुड्स ही हो गया। कई ऐसे फैमिली हिंदुस्तान में होंगे जिन्होंने दूध कभी पिया ही नहीं होगा या बहुत हार्डली पिया होगा। दूध कहाँ से मिलेगा, खाना मिल जाए दो टाइम की, ये बहुत बड़ी बात है। तो जो गुड्स हमारे आपके लिए हो सकता है लग्जरियस हो या नेसेसिटी हो, सॉरी हमारे आपके लिए नेसेसिटी में आता हो, किसी के लिए लग्जरी बन जाता है, इसलिए इन पे नहीं जाना चाहिए। ये तो अपने अपने कंडीशन पे भी डिपेंड करता है। हो सकता है बहुत चीज़ हमारे कंट्री में क्या हो, लग्जरियस हो, लेकिन दूसरे कंट्री, डेवलप कंट्री में वो क्या हो जाए, नेसेसिटी हो जाए। तो एक ओवरऑल बात मैं बता रहा हूँ आपको, अदरवाइज आपको खुद अपनी तरफ से भी दिमाग लगाना है, ठीक है। सेवरल यूज हो तो क्या होगा सर, इसका मतलब ये इलास्टिक होगा, इलास्टिक होगा। क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ जाएगी तो हम क्वांटिटी परचेज करना कम कर देंगे, सिर्फ उतना ही क्वांटिटी परचेज करेंगे जो हमारे लिए नेसेसरी यूज़ होगा उसका। प्राइस घटेगी तो हम ज़्यादा परचेज करेंगे और जौन सा जौन सा यूज़ हम पहले नहीं कर रहे थे वो सारे यूज़ अब करना स्टार्ट कर देंगे। Fourth point, proportion of consumers disposable income spent. Proportion of consumer disposable income. Disposable income का मीनिंग आप पढ़ के आए होंगे ट्वेल्थ क्लास में, नहीं तो आप पढ़ेंगे कब, सेकंड सेमेस्टर में मैक्रो इकोनॉमिक्स में। जो इनकम आपके लिए उपलब्ध होता है खर्च करने के लिए, जिसको आप कंज्यूम कर सकते हैं, उसको डिस्पोजेबल इनकम बोलते हैं। उस इनकम का कितना परसेंट आप खर्च करते हो, ये इनकम है मान लो आप सॉल्ट परचेज करते हैं, आप बता सकते हो सॉल्ट खरीदने में आपके इनकम का कितना परसेंट खर्चा होता है? नेग्लिजिबल। भाई आप दस रुपये का एक के जी सॉल्ट ले आएंगे, बीस रुपये का, मुझे नहीं पता आज मार्केट में क्या रेट है उसका। मुझे कभी कभार बहुत सारे लोग घर में हंसते भी हैं कि मैं हो सकता है कि आज से दस साल पुराना रेट बताता हूँ, मुझे एग्जैक्टली आज का रेट नहीं पता है, लेकिन क्या होगा, दस रुपये होगा, बीस रुपये होगा, और यही हो सकता है। तो अगर मान लो सॉल्ट, आपकी पचास हज़ार इनकम है, अब दस रुपये का सॉल्ट परचेज कर लिया, परसेंटेज निकाल सकते हो क्या होगा, निकाल तो सकते हो, नेग्लिजिबल होगा। ये क्या हो गया, इनइलास्टिक। आपके इनकम का थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा नेग्लिजिबल प्रोपोर्शन किस पे खर्चा हुआ, सॉल्ट पे। आप परचेज कर लो कार, बैंड बच जाएगी, हो सकता है पूरे साल भर की इनकम चली जाए तो भी ना हो, तो ये क्या हो गया, लग्जरियस गुड्स हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, इसकी इलास्टिसिटी ज़्यादा हो गई। तो आप इनकम का कितना हिस्सा खर्च करते हो इस पर भी डिपेंड करता है। पाँच पे आ जाइए, deferred consumption of the commodity, deferred consumption of the commodity. क्या मतलब हुआ डेफर्ड मतलब होता है रुक रुक कर, उसकी कंजम्पशन को आप रोक करके यूज़ कर सकते हो, उसको रुक करके कंज्यूम कर सकते हो। जैसे मान लो आपके घर में वॉशिंग मशीन है, क्या हर रोज़ वॉशिंग मशीन में भिड़े पड़े रहते हो क्या, जब तक टूट ना जाए? ऐसा नहीं है, एक बार खरीदते हो दस साल चलता है। कोई भी जो ड्यूरेबल गुड्स होते हैं, खासकर ये किसके लिए यूज़ होता है, ड्यूरेबल गुड्स के लिए, इसकी इलास्टिसिटी क्या होगी, हाई होगी, इलास्टिसिटी हाई होगी, क्योंकि ज़्यादा लंबा लंबा समय तक इसका यूज हम कर सकते हैं। सिक्स्थ पॉइंट, ब्रांड लॉयल्टी। कोई बंदा कसम खा ले कि चाहे जो भी प्राइस हो जाए हमें खरीदना पर्टिकुलर ब्रांड ही है, तो हो गया, प्राइस बढ़ने दो। प्राइस बढ़ने से भी आपकी कंजम्पशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा, इसका मतलब क्या हो गया, इनइलास्टिक हो गया। प्राइस बढ़ने से भी आपके कंजम्पशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा, तो क्या हो गया, ये इनइलास्टिक हो गया, लेस इलास्टिक भी कह सकते हो। सेवेंथ पॉइंट, हैबिचुअल कंजम्पशन। आपको सिगरेट पीने की आदत है, खासकर किसी पर्टिकुलर ब्रांड का, तो आप परचेज करेंगे, प्राइस ज़्यादा हो जाएगी तो भी, प्राइस कम हो जाएगी तो भी उतना ही कंज्यूम करेंगे, तो ये क्या हो गया, inelastic. Eighth, joint demand for commodity, joint demand for, joint demand for commodities, joint demand for commodities, joint demand. जैसे मान लो कार है, कार के साथ साथ क्या होगा, पेट्रोल भी खरीदना पड़ेगा आपको, पेन के साथ साथ इंक भी खरीदना पड़ेगा, तो इसको बोलते हैं जॉइंट डिमांड।
अब जब ज्वाइंट डिमांड होता है तो एक कमोडिटी होता है माइनर, दूसरा क्या होता है मेजर। जैसे मान लो कार है, कार क्या हो गया मेजर, उसके साथ साथ पेट्रोल है, पेट्रोल क्या है माइनर, तो कार के साथ साथ पेट्रोल भी है। तो कार पेट्रोल का जो कंजम्पशन होगा वो किस पे डिपेंड करता है, मेजर पे। जैसे क्या है मेजर, क्या कार है, अगर कार आपका इलास्टिक है तो वो भी क्या होगा, इलास्टिक होगा, ठीक है। अगर मार्केट में कार की डिमांड क्या हो रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है, तो पेट्रोल की डिमांड भी क्या होगी, तेज़ होगी। तो यहाँ पे कार के साथ इलास्टिसिटी डिपेंड करता है इसका। नाइन्थ आता है टाइम फैक्टर। टाइम फैक्टर तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है मार्केट के या डिमांड के पॉइंट ऑफ व्यू से या इलास्टिसिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। टाइम के साथ भी उसका चेंज करता है। अगर मान लो कि आपके पास लॉन्गर टाइम एडजस्टमेंट के लिए है तो इसका मतलब मोर इलास्टिक है। किसी भी सामान के साथ परचेज करने के लिए लॉन्गर टाइम तक एडजस्ट कर सकते हैं, तो क्या है उसका, इलास्टिक गुड्स है। यही सब इसके रनिंग मटेरियल्स हैं, आप यहाँ तक इसको पढ़ लीजिएगा। और मेरे साथ आज आपका price elasticity of demand complete हो जाता है, ग्राफ के साथ, सारे एप्लीकेशंस के साथ, छोटे छोटे थोड़े थोड़े न्यूमेरिकल्स के साथ। लेकिन अभी बड़े बड़े न्यूमेरिकल्स करना बाकी है, चिंता मत करना, न्यूमेरिकल्स के दो तीन क्लास लगेंगे अभी, तब जाके कंप्लीट होगा। एक बार अगर ढंग से तैयार हो गया तो इको ऑनर्स तो आपका हो ही जाएगा। अगर आगे चल करके आप एम ए इको एंट्रेंस करेंगे वहाँ पे भी ज़बरदस्त काम आएगा। इको ऑनर्स के बच्चों को मैंने एड्रेस कर लिया। अगर आप बी कॉम ऑनर्स में पढ़ते हैं जी में, तो आपको भी बहुत इक्वली सेम है, जी में सिलेबस इक्वली सेम है, बस क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है। अदरवाइज जी का मकसद क्या है, जी का मकसद है कि आप बी कॉम ऑनर्स के स्टूडेंट हो तो आप इकोनॉमिक्स ऑनर्स का भी क्या करें, कोर्स साथ साथ पढ़ें। बात समझ गए? अगर एक बीकॉम ऑनर्स का बच्चा इको ऑनर्स का बच्चा है, बीकॉम ऑनर्स करने के बाद या इको ऑनर्स करने के बाद वो एम ए इको एंट्रेंस करना चाहे तो कर सकता है, दोनों कर सकता है, क्योंकि इकोनॉमिक्स दोनों के लिए सेम था। हालांकि सेम हर लेवल पे नहीं रहेगा, पहले दूसरे सेमेस्टर तक सेम रहेगा, तीसरे सेमेस्टर से बीकॉम वाले बच्चों का डिफरेंट हो जाता है। ठीक है बच्चों, हालांकि यही सब सम सेम कोर्स बीए प्रोग्राम में भी है, वहाँ भी बच्चे इसको यूज़ कर सकते हैं। बीकॉम प्रोग्राम में भी कहीं कहीं होते हैं, वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैंने डिज़ाइन किया कोर्स इको ऑनर्स में ध्यान रख के किया है। अगर किसी बच्चों को दो चार पॉइंट ज़्यादा पढ़ना पड़ता तो नुकसान थोड़ी कर जाएगा, क्या नुकसान करेगा। तो मैंने कोर्स स्ट्रक्चर तो इको ऑनर्स को ध्यान रख के बनाया है, बीकॉम ऑनर्स को तो एकदम इक्वली गुड है ही है, लेकिन कुछ और कोर्सेज है जैसे बीबीई है, वहाँ तो बिल्कुल सेम है, इको ऑनर्स वाला कोर्स है। और कुछ अगर प्रोग्राम के कोर्सेज है वहाँ थोड़ा सा कम भी होगा तो चलेगा, क्या फ़र्क पड़ता है। मुझे व्हाट्सएप पर पूछ लेना कौन सा नहीं पढ़ना है, मैं बता दूंगा, मैं आपको एड्रेस कर दूंगा कौन सा पढ़ना कौन सा नहीं पढ़ना है। लेकिन इको ऑनर्स कुछ नहीं छोड़ना है, सब पढ़ना है। कुछ आज के लिए पढ़ना है जो एग्जाम पास करना है, कुछ कल के लिए पढ़ना है। आपका तो लाइफ सेट ही तभी होगा जब तीन साल इको ऑनर्स तैयार होगा, एक साल छः महीने तैयारी करके एम ए कॉन्फ्रेंस निकालोगे तब कहीं जाके सेटल होगा सब मसला। ठीक है, तो अगली क्लास में क्या होगा सर? क्लास नंबर सेवन्थ होगा सर, सेवन्थ ही होगा ना, मैं भूल जाता हूँ बार बार यार।
Yes sir, class number seventh होगा। तो आप लिखिए class number seventh. Class number seventh में क्या होगा? मैं चाहूँ तो इसको अभी भी कंटिन्यू कर सकता था, लेकिन नहीं करूँगा। नया टॉपिक है तो नई क्लास में करूँगा। लंबा खींचने से फ़ायदा नहीं होता, बच्चे पढ़ते तो अपने हिसाब से ही है। ये आपका income elasticity of demand, income elasticity of demand एक टॉपिक ये है। दूसरा टॉपिक है क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। ये दोनों टॉपिक हम कवर करेंगे एक क्लास में, कोशिश करेंगे, हो जाएगा। छोटी सी क्लास लगेगी, ये दोनों टॉपिक कवर हो जाएगा। बहुत आसान है, बहुत मुश्किल भी नहीं है, बहुत आसान है। हो सकता है कुछ छोटी छोटी बातें और भी निकाल दें उसमें। ठीक है बच्चे, तो मिलते हैं फिर कब, अगली क्लास में, पक्की बात। सिर्फ एंड सिर्फ अगली क्लास तक इंतजार कीजिए। God bless you all, take care, bye bye and see you.